सलाम अलेकुम एवरिवन इट्स मी सुमयर रमीज और वाचिंग माय चैनल सुमयर रमीज आज का टॉपिक इतना एहम है कि मैं आप बता नहीं सकती कि वो कितना एहम है क्योंकि उसका तालुख सिर्फ एक मेकप फील्ड से ही नहीं बलके कई सारी फील्ड के अंदर ये चीज ये थियूरी अपलाय होती है जिसका नाम है कलर वील थियूरी अगर आप कलर वील थियूरी को समझ जाते हैं तो समझें आप जिंदगी के सारी जंजटों को समझ सकते हैं कि हर फिल्ड के अंदर अपनी चॉइस और अपना डिसीजन बहुत आसानी से ले सकते हैं आज कलर विल थियोरी का टॉपिक इसलिए रखा गया है क्योंकि बिल्कुल मेरी प्रिवियस वीडियो के अंदर हमने आई शेड का बेसिक्स स्टडी किया था जो कि यहां पर मेरे सामन किसी भी बिगिनर को लेकिन अगर मैं आगे लेकर चलके आपको आई शेडो की रेंज का स्टार्ट कराने लगती हूं कि हमने यह यह आई शेडो ट्राय करने तो उससे पहले मुझे यह जरूरी लगा कि आप लोगों को कलर विल थियोरी पता होना बहुत जरूरी है क्योंकि कि आपको जैसे आपको आगे फाउंडेशन शेड चूज करना है कलर करेक्शन करनी है तो इन तमाम फिल्ड के अंदर आपकी कलर विल थियोरी जो है वो एप्लिकेबिल होती है तो आपको यह समझना उसूलन बहुत जरूरी है और मेरे कोर्स के अंदर यह टॉपिक शामिल म आपको most welcome और साथ ही अब आपने comment section के अंदर अपनी राय भिहा के वीडियो में देनी है तो जी वीडियो को start करते हैं कि हम color wheel theory की बात करें तो साथ ही मैंने आप लोगों के सामने यहां कुछ colors रखे भी हैं ताकि मैं साथ के साथ इनका relationship आप लोगों को आपस में बताती रहूं सबसे पहरे तो color wheel theory simply जो है वो एक relationship है आपस ही colors के अंदर इन colors का आपस में जो तालुक है इन colors का आपस में जो भी relation है वो color wheel theory जो है वो हमें समझाती है कि कि किस color का आपस में क्या तालुक है और कौन सा color किसका anti-color यह सारी चीज़े हम इस theory में समझने लगें अच्छा color wheel के अंदर total 12 colors होते हैं ना उससे कम ना उससे ज्यादा ये चीज़ आप लोग समझेंगे अब हम उन 12 colors को categorize करेंगे कि वो 12 colors कौन कौन से होते हैं और कैसे बन रहे हैं सबसे पहले तो आपको ये clear होना जरूरी है कि color wheel theory हमारी apply कहा कहा हो रही है सबसे पहले तो fashion fields आप fashion field के अंदर आप लोगों को color wheel theory बहुत ज्यादा apply होते है fashion field के अंदर इसलिए बहुत ज्यादा apply होते है क्योंकि वहाँ पर जब आप अपने dress selection करते हो of course आप उस dress के अंदर color combinations को attract करते हो जब आपको लगता है इस dress का color combination बहुत ऑके बहुत अच्छा बना है तो वह आपको impress करता है आपको attract करता है और आप उसको खरीदना पसंद करते हो color combination भी color wheel theory की मदद से fashion designers जो इसको समझते वे design करते हैं साथ ही आप fashion field के अंदर अपने dress के according अपना makeup choice करते हैं कि अब मेरा dress जो है इस तरह का combination बन रहा है या कौन सा उसका साथ same shade जाना चाहिए यह सब चीज़े भी आपको मैं समझाने लग्यों साथ ही another field is makeup field अब makeup field के अंदर तो color wheel theory बहुत ही अच्छे से apply हो रही है जब आपको अपना skin tone समझने होते हैं तो आपको color wheel theory से के बाद आपका skin tone बहुत अच्छे से समझा जाता है और फिर आप easily अपना foundation shade और concealer recognize कर पा रहे होते हैं कि हाँ अब मुझे यह चीज जो है वो buy करने चाहिए क्यूंकि वो मेरे color का anti color है मेरा same color है मेरा complimentary है तो यह सारी जंजट है आपकी और उल्जाने सुलच जाती हैं दूसरा जब आपको color correction को करनी होती है जब अगर आपकी skin acne skin type है आपकी skin पर pigmentation आ रहे हैं dark spots है dark circles है तो इन सारी चीजों को जो हम समझ पाए या सुलचा पाए वो सिर्फ और सिर्फ color wheel theory की वज़ा से वरना इससे पहले कई साल पहले चले जाएं आप बहुत साल पीछे चले जाएं तो color correction का concept नहीं था कैसा भी make-up था एकदम white-ish होता था और लोग उसके साथ आप भी survive कर रहे थे लेकिन इन सब चीजों को अब हम समझ पाएं अब हम यह सब प्रॉब्लम्स भी handle कर पाएं जस्ट विकाज अफ कलर विल थी और मैंने लास्ट अपनी प्रिवेस वीडियो में जब मैंने आपको color correction बताई है concealer और वाली वीडियो में वह जरूर वाच कर दीजे ताकि आप इस चीज को भी handle कर पाएं असानी से अब एक और फील्ड आ जाती है जैसे के इंटीर इंटीर डिजाइनिंग के अंदर हमारी color wheel theory बहुत अच्छे से अप्लाए होती है हमें home decor के ideas जो है हम उसकी साथ color combination का आपस में color combination बना सकते हैं कि हमारा paint color क्या हुआ ह घर के अंदर तो हमें decoration piece के shade के रखने चाहिए हमारा furniture का क्या shade होना चाहिए यह सारी चीज़े आप जब भी समझ पाते हो जब आप color wheel theory को अच्छे से समझ चुके होते हो तो आप उसके color combinations को समझते हो कि आपने किस तरह का अपना पूरा जो है वो interior को design करने है अब hair color की field में आप सब को ही पता है यह सारा जो color wheel का concept आया ही हमारा hair color की field से है hair color की field से कि हमारा blonde है तो blonde को हमने जो है ना बहुत ज़्यादा अगर orange color हमारे बालों में आ गया है copper color आ गया उसको हम neutralize कैसे करें तो हमने violet यूज़ करना है क्या blue यूज़ करना है यह सारा जो combination है यह सारी जो उलजने हैं वो color wheel theory ने सुलजा दी है और hair color की field में हमारी color wheel theory बहुत अच्छे से अपला होती है अब next हम आ जाते हैं कि यह color wheel है क्या ज़रा हमें इसका नजारा भी करवा दिया जाए और काफी लोगों ने इंटरनेट पे नजारा किया भी होगा कि color wheel theory जगा जगा आपको न हम जाने लगे हूँ ओके जी नेक्स्ट अब हम आ जाते हैं सबसे पहले तो इनके आपस में relations दिखाऊं colors के आपस में तीन किसम के relations हैं जिसमें आ जाता है हमारा primary color secondary color तो हम primary color को सबसे पहले discuss करेंगे जो के हमारे natural colors है Primary colors are natural colors natural color क्या होते हैं कि जिनसे जो किसी भी color से बिलके नहीं बने बलके वो अपने खुद के naturally color अर्थ पे available है अर्थ पर मौझूद हैं ठीक है जी cannot be made from another color यह primary colors किसी भी color से मिलके नहीं बनें, बलके अब इन से मिलके कई colors बनते हैं, तो वो तीन primary colors क्या हैं, red, yellow and blue, these are the basic primary colors, ठीके, यह वो color हैं, जो अर्थ पर naturally मौझूद हैं, पाए जाते हैं, यह natural colors हैं, यह universe के अपने natural colors हैं, इन से जो colors निकलते हैं, फिर वो धनक, रैमबो, यह सब, यह सारे colors जो हैं, इन से मिलके बन रहे हैं, इन से निकाल के पहाड़ों के color बनें, इन से mix होके, जो है, दरख फूल के color बनें, इन से mix होकर, मिटी के colors हैं, इन से mix होकर, आस्मान के colors हैं, और यह सारी चीज़ें, इन से निकल के बन रही हैं, यह किसी से निकल के नहीं ठीक है जी कि मैंने यह तीनों कलर यहां पर आपको शो किये हैं प्राइमरी कलर कौन कौन से हैं रेड येलो और ब्लू ये तीनों हमारे हो गए प्राइमरी कलर अब हम नेक्स्ट आ जाते हैं अपना सेकंडरी कलर पर सेकंडरी कलर हम खुद बनाएंगे अब आप बात करते हैं कि हमारे प्राइमरी कलर, अब जब प्राइमरी कलर को हम मिक्सिंग स्टार्ट करते हैं, इनकी आपस में मिक्सिंग स्टार्ट करते हैं, तो अब हम नया कलर डिजाइन करेंगे, ठीक है? For example, मैंने Red को अगर Yellow के साथ मिक्स किया, Red को और Yellow का हमने Combination बनाना है, तो हमारा कौन सा कलर बनेगा? इसी तरह अगर Blue का हमने Yellow के साथ Combination बनाना है, तो कौन सा कलर बनेगा? इसी तरह अगर हमने Blue का Red के साथ Combination बनाना है, तो कौन सा कलर बनेगा? अब यही पर इसे एक्जामन कर लेते हैं, हमने Red को Yellow के साथ मिक्स करना है, येलो को Blue के साथ मिक्स करना है, और Red को Blue के साथ मिक्स करना है, तो हमें यहाँ पर क्या मिलेगा? अब यही पर इन दोनों को मिक्स करते हैं, पहले तो मैंने यहाँ पर ले लिया है, Blue कलर, ठीक है? इसमें हमने मिक्स करना है अपना Yellow कलर, and now we have found our Green, तो यह हमारा हो गया नया कलर, इसका नाम है Secondary कलर, अब हम यही पर अपना इन दोनों कलर को मिक्स कर लेते हैं, और अपना नया कलर, चेक करते हैं, कि क्या आ रहा है? आप लोगों को बजाहिर भी नजर आ रहा होगा, और पेंट कलर से या आईशेडों से ज्यादा बहतर सरीके से आप इसको देख पाएंगे, यह हमारा परपल कलर है, ठीक है जी? तो यह हमारे कौन से कलर हुए है? secondary कलर, जो के इन primary कलर को आपस में mix करके बनने वाले, ठीक है? तो आप हमारे पास कहा कितने कलर आ गए है? six कलर आ गए हैं, तो आपने six कलर जो है यहां पर design करने हैं, यह आप लोग देख सकते हैं कि secondary कलर जो है हमारे पास आ गए हैं, means we have just three colors naturally present in our earth otherwise we have made secondary color by the combination of these colors जब हम primary colors की आपस में shading करते हैं आपस में mixing करते हैं तो हम secondary नया color बना पाते हैं और इस तरह से primary और secondary को mix करके हमारा यह six color chart तैयार हो जाते हैं ठीक है जी तो यह mixing करना यह सारी चीज़े हमने सीखनी है क्योंकि हमने बहुत अच्छे आए मेक अप करने और जैसे के जिन वीडियो पर आप लोग सबसे ज्यादा लाइक करते हो उनको सबसे ज्यादा शेयर करते हो ना वही वीडियो के अंदर colors का बड़ा काम हुआ तो फिर वह आप सीखें जब आप पसंद करते हैं तो आप सीखें भी अब यह हमारे अब यह सेकंडरी कलर का आपको पता चल गया कि कैसे बनते हैं अब तर्शेरी कलर्स क्या हैं अब यह तर्शेरी कलर्स की बहुत बड़ी फील्ड आ गई है अब जब प्राइमरी प्राइमरी जो है वो सेकंडरी कलर बना रहा है तो सेकंडरी कलर मिलके टर्शेरी कलर भी बना सकते हैं अब सेकंडरी कलर्स प्राइमरी कलर्स मिक्स होंगे सेकंडरी कलर्स के साथ तो हमें मिलेंगे टर्शेरी कलर्स ठीक है जी जब प्राइमरी शेड्स और सेकंडरी शेड तयार हो जाता है जैसे कि आप पिक्चर में देख पा रहे हैं मैंने पिक्चर में भी साइट पे लगा दिया है और आप लोगों को नज़र आ रहा होगा कि अब हमारा चार्ड जो है वो छे कलर और प्रोड्यूस कर चुका जब हम तीन कलर से तीन कलर और बना पाए शिक्स कलर से six colors और बनाएंगे तो हमारे पास two colors हो जाएंगे अब tertiary colors को हमने समझना है आपको इस picture के अंदर दो किसम की tones नज़र आ रही होंगी warm colors and cool colors अब आप इसको separate out कर लीजे कुछ आपको नज़र आ रहे होंगे warm colors जो के गरम colors हैं जिसके red, orange, yellow और इसके साथ मजीद lighter shade आता जा रहा है तो यह सारे warm tones हैं जिसे के गरम जिसे के sun से हम इसको relate कर सकते हैं ठीके जी इसी तरह साइट पर आप देख पा रहे हो cool colors means के sea वाले colors जिसमें समंदर आ गया, हवा आ गई, पानी है, आस्मान है इस तरह के blue की जितनी भी range आ जाएगी वो सारे हमारे पास cool colors हैं ठीक है light blue, dark blue अब मैं आपको यहाँ पर colors के थूरू भी दिखा देती हूँ के warm colors कौन से आ गए हैं और cool colors कौन से हम यहाँ पर warm colors को कर लिए, इनके साथ आप जब कोई भी red dress पहनते हो तो इन में से lip color चूस करते हो इन में से eyeshadow color चूस करते हो तो आपको warm color समझा जाएगा, ठीक है जी, तो जब आपका dress color ही warm है तो आपको lip shade और अपना makeup चूस करने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी, अब जब cool colors की बात की तो हम cool colors को लाइदा कर देते हैं, blue की, ठीक है जी, अब यह आपको देखे, ठंडर ठंडर सा महसूस हो रहा है, आइस को comfortable सा feel हो रहा है, तो means यह कौन से colors है, यह है, cool colors, तो अब क्या है, कि अगर आपका blue color का dress है, तो आप lip color कौन से चूस करना चाहोगे, orange, अच्छा एक वक्त को, बट आपको combination best जो है, वो pink के साथ जाएगा, cool color का combination आपका pink के साथ जाएगा, तो अकसर आपने देखा होगा, जब किसी bride का, यह किसी model का blue dress होता है, तो उसका ज्यादा तर pink makeup किया जाता है, जैसे कि मैंने आपको picture में भी show किया है, तो cool का cool के साथ combination जाता है, warm tone color है, जो के यहीं पर मैं दिखा देती हूँ, यह देखें, यह कुछ earth tone color है, grey, black, यह, यह white, यह है neutral colors, ठीके, अब आप इसको गौर से देखें, यह neutral colors है, इन्हें यह ना ही cool है, और ना ही warm है, ठीके जी, तो यहाँ पर तो हमने यहाँ पर colors की property को समझा, colors की relations को समझा, अब analogous colors क्या होते हैं, और complementary colors क्या होते हैं, यह आगे वीडियो में देखें, अच्छे जी, तो हम analogous colors की बात कर रहे थे, analogous colors, सबसे पहले तो मैं यहाँ पर बात कर रहे हूँ, अगर हम यहाँ tertiary colors की बात कर रहे हैं, तो बात होती है 12 colors की, जबकि यहाँ पर हमारे पर कितन colors हैं, 1, 2, 3, 4, 36 colors, इस pack पर ही mention हैं कि यह 36 colors हैं, तो भई, यह 36 colors हैं, तो फिर यह कौन से colors हुए, तो फिर यह हुए tint या फिर shade, या तो यह tint है, या shade है, otherwise इसमें से 12 colors हैं, जो के tertiary colors होते हैं, इसके अलावा अगर मजीद उससे आपने shade बनाया, तो वो क्या है, वो आप colors mix क करने के बाद, white colors से adding करने के बाद, आप कुछ और भी मजीद shade बना पा रहे हो, तो वो आपका tint और shade हो जाते हैं, otherwise colors are only 12, वो क्या कहलाएंगे, आपके या तो tint हैं वो, या shades हैं, ठीक है, जिसको आपने मजीद white color या different color को mix करने के बाद, उसकी transitions बनाई हैं, और यह monochromatic colors भ अभी monochromatic हमें मजीद आके discuss करते हैं, मैं आपको यहाँ analogous समझाने लगी हूँ, उसको आपने समझना है properly, अच्छा जी, अभी same family colors, analogous, opposite colors, complementary colors, अभी आपको side पे color wheel नजर आ रहा होगा, picture के अंदर, जिसके अंदर आपको नजर आ रहे होगे, opposite colors, जो एक दूसरे के anti हैं, एक दूसरे के anti कौन कौन से colors आपको नजर आ रहे होगे, आपको नजर आ रहा होगा, yellow, purple का anti नजर आ रहा होगा, red, green का anti नजर आ रहा है, और blue जो है, वो orange का anti नजर आ रहा है, जो colors आपस में एक दूसरे को contrast कर रहे हैं, वो colors हमारे complementary colors हैं, और उसी के थूर, उसी के थूर, को समझते हुए हम अपने dress color combination decide करते हैं आई color combination decide करते हैं जबके एक color के साथ में जो shade चलता वो आपको नजर आ रहा है जैसे के रेड के बाद orange orange के बाद light orange then yellow यह पूरा transition हमारा same family है यह same family है तो यह हमारे analogous color है इन्हें हम harmonious color भी कहते हैं जो कि side by side एक दूसरे के साथ adjust हुए है ठीक है ना एक दूसरे के एज्जेसंट है तो वह हमारे analogous color है जैसे के मैं यहां भी शो कर देती हूं अब आप यह देखो कि यह same family है ठीक है ना same family है और अगर आप इसको proper set कर दो तो आप इसकी theme बना लोगे इससे आप इस तरह से set कर दें तो यह आप इसकी setting समझ लेंगे बना लेंगे पहले डाक आ गया then light फिर उससे light फिर उससे light फिर उससे light तो यह आपका हो गया एक analogous shade ठीक है जी पहले आपका red फिर थोड़ा से light then orange फिर उससे light then yellow then उससे light तो यह पूरा क्या है same family एक ही family के color एक दूसरे से बने ठीक है क्या है anti color तो आप समझ लें कि anti color एक दूसरे का इसका क्या मतलब हुआ के complimentary color ठीक है complimentary color हमेशे हमारे contrast में fashion field में बहुत काम आते हैं अगर हमारा blue के साथ orange का contrast बनता है तो हमेशे हम इस contrast को पसंद करते हैं red के साथ green का combination रखते हैं चाहे वह embroidery के अंदर आ जाए चाहे वह dress के fabric म में आ जाए print में आ जाए तो यह complimentary color हमें color इसमें बहुत ज़्यदा काम आते हैं हमारी fashion field में भी उसमें भी दूसरा analogous color तो इंतहाई important है आई makeup में अभी हम आगे करने लगेंगे तो यह चीज तो आपको बहुत अच्छे से याद रखने क्योंके मैं इसके लिए cross cushioning करना start कर अगर हम किसी भी एक shade से for example red में हमने yellow mix किया red और yellow दोनो primary colors है तो उसके बाद हमारा secondary color बना फिर उसके अंदर मजीद yellow mix किया तो हमारा tertiary color बना तो यह तो हो गया tertiary तक लेकिन अगर उस tertiary shade में हमने हलका सा white color mix कर दिया तो हमारा एक नया shade या tint बन गया तो this is the monochromatic color जो मजी पूरे shade start to end dark to light जो पूरे transition जाता है इसको हम कहते है monochromatic color same family color और यह हमारे eye makeup की transition में बहुत applicable होंगे आप लोग देखने वाले हो आगे हम यह भी कह सकते हैं कि 12 shades जो है वो हमारे natural या 12 shades जो हमारे color wheel में आते otherwise जितने भी extra shade है वो सारे tint और shades कहलाते अब colors के अंदर तीन बहुत important चीज बता रहे हैं जो आप लोगों के editing में बहुत ज्यादा काम आती है और आप लोग यूज भी करते हो उस चीज को तो वह भी color wheel theory की वजह से ही आपको अच्छे से समझ में आया चाहेगी color wheel के अंदर एक और चीज extra add हो जाती है hue intensity या value यू हम जब बढ़ाते हैं अकसर आपके editors के अंदर यह option दियोता है यू यह क्या है यह color के name है जैसे के red करना है हमें पूरा यू कहलाते है हम किसी भी अपने picture को red green yellow अजीब सा कर देते हैं एकदम और फिर आजाती है intensity शिदत कितना color आपका bright होना चाहिए एकदम या कितनी आपकी color की purity ने ज़र एकदम आप brightness पे ले जाओ एकदम आप उसको dull अंधेरे में ले जाओ तो वो intensity of color है यह भी color wheel में समझते हम साथ ही value की बात की या तो हमने lightness रखनी है या darkness उसी color की ठीक है उसी color को या तो हमने light दिखाना है dull सा light सा दिखाना है या हमने उस color को बहुत ज़्यदा dark करके दिख गया समझने कहीं भी इसको हम हटानी पारे हम अपनी field of life के अंदर हर जगह जाके color wheel हमारे साथ साथ चल रहा है color wheel theory को आपने समझना बहुत ज़रूरी था साथ ही मैं आप लोगों को अब वह शेड्स अपने आपके eye makeup की kit में भी यहां पर दिखा देती हूं यह देख पार है dark green to किस तरना इसका transition आगे mix and match करके different green के different shades बन गए हमारे पास purple के different shades बन गए red के different shades बन गए brown के different shades बन गए तो यह सब चीजे कोई भी palette design करने वाला कैसे कर पाया color wheel को समझते वे उसने एक color से primary color से multiple transitions निकाले monochromatic colors निकाले ठीक है जी तो जी next वीडियो में आप लेको पैपर लेकर बैठना है colors लेकर बैठना है और मेरे साथ साथ यह वाली looks try करनी है जिसमें हम इन colors को color wheel theory को समझते वे इस्तमाल करेंगे use करेंगे तो next जो class है वो थोड़ी सी excited होने वाली excitement होगी आप लोगों को उसको करते वे मज़ा आने व हैं अपना बहुत सारा खयाल रखें मुझे दौाओं में याद रखें इस वीडियो को share भी किया कीजिए मेरे लिए और दूसरा certificate के लिए मैंने इन लिस्ट तैयार कर लिए बहुत जल्दी मैं आप लोगों के साथ इंस्टा पर share कर लूँगी वो लिस्ट ताकि आप लोग कुशिंज का ठीक है जी इसके अलावा अपना बहुत सारा खयाल रखें मुझे दौाओं में याद रखें और टेक केर लाहाफिज